कि मैं आरजेडी का लभर हूँ और आरजेडी का मैं तह दिल से शुक्रिया करता हूँ और आरजेडी का मैं तह दिल से हुआ है किसी भी तरीका से आजाए नहीं है इसाल निशा दिदी कि यहां से बीजय है तो बीजय है पूरे तहदील से इधर आगे यहां पासवान जी देखिए सबसे बड़ी यहां मुवी का होती है कि अगर जादव तो भोड़ देवे करते हैं यह पासवान जी है चिराग पासवान आपका नेता है लेकिन आरजेडी में घुम रहे हैं जरूर किनको भोड़ दीजेगा आरज मिसा भारती कौन बनेंगे यहां के सामसद मिसा भारती बनें सबकारा रामकिलपाल जादव इतना दस साल से लगातार हैं कैसे देखते हैं करी 30-400 वोट से 30-40-000 भोट से अभी असोग महतों आये हैं काफिला में क्या लग रहा है कोई कर पाएंगे सोग महतों के आने से कुछ बोट ब़ेगा बहुत बढ़ेगा बहुत परभाप पढ़ेगा लालान सिंगों टेंशन आदी रामकिलपाल आदव को टेंशन ने जरूर बढ़ेगा उनको टेंसा तो हम आता को जलाग रहा ना भी जपी को आज पुरा नजवान एक हो गया है जितने भी उनके समर्था के सबका यहीं काना है कि मीशा भारती यहां के नए सांसत बनकर दिल्ली जाएंगा और यहां का विकास करेंगा बाकी आपका क्या रहा है कॉमेंट में जरूर बताईएगा आप देख रहे हैं के डेलूज हमें सुरेश कुमार जहें